Hello friend, welcome back to my YouTube channel और मैं हूं आपकी फ्रेंड ज्योति और आप देख रहे हैं मेरा channel digital world and beauty touch. तो फ्रेंड्स, आज मैं आपके लिए wedding guest makeup look लेकर आई हूं। जैसे कि आप जानते हैं कि शादियों का सीज़न हो गया स्टार्ट, तो अब सभी को वेडिंग में, पार्टी में जाना ही होगा। तो wedding guest makeup look मैं आपके लिए लेकर आई हूँ कि गेस्ट मेकअप आप किस तरह से कर सकते हैं और किस तरह से आप एक गॉर्जियस लुक क्रिएट कर सकते हैं, वो मैं अपने वीडियो में आपको बताने वाली हूँ। जैसे कि आप देख सकते हैं मेरा मेकअप कितना अच्छा लग रहा है और इस तरह का मेकअप आप किस तरह से कर सकते हैं शादी में जाने के लिए। तो वीडियो को पूरा देखिएगा, स्किप मत करिएगा, जिससे कि आपको अच्छे से समझ में आए कि मेकअप आपको किस तरीके से करना है। और अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, बेल बटन को हिट कर दीजिए। और अगर वीडियो आपको अच्छा लगता है तो वीडियो को लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए, अपने फैमिली और फ्रेंड के साथ शेयर कीजिए, जिससे कि मेरा वीडियो ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक पहुंचे और उनकी भी हेल्प हो सके। तो मेकअप को स्टार्ट करते हैं हम। तो अब हम अपना मेकअप स्टार्ट करने वाले हैं। तो मैंने फेस को वॉश कर लिया है, then मैंने लिप बाम लगा लिया है और अब मैं लगा रही हूँ रोज़ वाटर अपने पूरे फेस पर अच्छे से। तो अच्छे से आपको रोज़ वाटर अप्लाई कर लेना है अपने पूरे फेस पर और उसको अच्छे से स्किन में ऑब्जर्व हो जाने देना है अच्छे से। वो जब स्किन में चला जाएगा ना तो हमारा मेकअप बहुत ही अच्छे से, अगर आपका टोनर नहीं है ना तो आप रोज़ वाटर का भी यूज़ कर सकते हैं। इसके बाद मैं एलोवेरा जेल अप्लाई कर रही हूँ, जिससे कि हमारे मेकअप में बहुत ही अच्छे से शाइनिंग आती है। कि अगर हम जो भी मेकअप करते हैं ना तो उसमें बहुत ही चमक रहती है हमारे फेस पर, अच्छे से शाइन करता है हमारा फाउंडेशन जब लगता है तो। तो इसे भी मैं पूरी स्किन पर अच्छे से लगा लूँगी और अच्छे से इसको मेल्ट हो जाने दूँगी, सूखने दूँगी। तो उसके बाद मैं मॉइस्चराइज़र का यूज़ कर रही हूँ जो कि नीविया का है और ये बहुत ही अच्छा मॉइस्चराइज़र है। मैं अपने सारे वीडियोस में यही वाला मॉइस्चराइज़र यूज़ करती हूँ क्योंकि ये मुझे बहुत अच्छा लगता है और अच्छे से हमारी स्किन में चला जाता है। और इसके लगाने के बाद ना फ्रेंड्स, अब जो हमारी स्किन होती है ना वो अच्छे से प्रिपेयर हो जाती है हमारे मेकअप के लिए और बहुत ही सॉफ्ट स्किन हो जाती है। इसलिए हमें मॉइस्चराइज़र ज़रूर ही लगाना चाहिए। और ठंडों का सीज़न है ना तो हमें मॉइस्चराइज़र इसलिए भी लगाना चाहिए क्योंकि हमारी स्किन फटी फटी ना दिखे, मेकअप बिल्कुल बिखरे ना, अच्छे से रहे, क्योंकि फिर वो ऐसे लेयर बन जाते हैं ना मेकअप के तो वो बिल्कुल भी अच्छे नहीं लगते हैं। इसलिए हमें ये सब अप्लाई करना है जिससे कि हमारा मेकअप बिल्कुल भी फैला फैला सा ना दिखे या उस पर डबल लाइनिंग आए या कुछ भी हो। इसलिए इसके बाद मैं सीरम का यूज़ कर रही हूँ और जो मेरा सीरम है ना, इसमें आपको अलग से प्राइमर लगाने की ज़रूरत नहीं होती। इसमें प्राइमर ऐड है तो दोनों एक साथ ही हो जाते हैं काम हमारे। प्राइमर भी लग जाता है और सीरम भी लग जाता है। इसको भी हमें अच्छे से फेस पर लगा लेना है और उसके बाद इसको ड्राई होने देना, क्योंकि कोई भी प्रोडक्ट है हमारी स्किन पे अगर ड्राई नहीं, सूखने नहीं देते हम उसको ना अच्छे से, तो फिर ना हमारा मेकअप अच्छे से नहीं हो पाता है। क्योंकि अगर हम किसी भी चीज़ की लेयर पे लेयर बनाते जाएंगे ना तो फ्रेंड्स वो मेकअप बिल्कुल भी अच्छा नहीं होगा। और जैसा कि हम सब चाहते हैं तो वेडिंग सीज़न है तो सभी स्पेशल दिखना चाहते हैं। अगर किसी शादी में जाते हैं तो हम अच्छे से अच्छा गेस्ट मेकअप करना चाहते हैं, तो बस आपको अच्छे से लगा लेना है। और उसके बाद मैं फाउंडेशन अप्लाई कर रही हूँ जो कि लैक्मे का नाइन टू फाइव का फाउंडेशन है और ये फाउंडेशन ना बहुत ही ज़्यादा अच्छा है फ्रेंड। तो फ्रेंड्स मैं ये फाउंडेशन लगा लूँगी। मैंने फाउंडेशन को डॉट डॉट करके ही लगाया है जिसमें कि हमारा प्रोडक्ट है ना जो बिल्कुल भी वेस्ट ना हो। और जहाँ मुझे ज़्यादा ज़्यादा सा पिगमेंटेशन है ना गालों के साइड साइड में, तो मैंने वहाँ पे थोड़ा सा ज़्यादा फाउंडेशन लगाया है। और उसके बाद मैं ब्लेंडर की हेल्प से इसको ब्लेंड कर लूँगी और अच्छे तरीके फिर मैं इसे ब्लेंडर की हेल्प से अच्छे से ब्लेंड कर लूँगी पूरे फेस पर। तो इसको आपको अच्छे से ब्लेंड कर लेना है, क्योंकि अगर हमारा फाउंडेशन अच्छे से ब्लेंड नहीं होता है ना तो भी लाइंस दिखती है ना फेस पर फाउंडेशन की, वो बिल्कुल भी अच्छी नहीं लगती है। तो इसे हम अच्छे से ब्लेंड कर लेंगे। आपको याद रखना है कि ब्लेंडर ना आपका गीला होना चाहिए, कभी सूखे ब्लेंडर से आपको फाउंडेशन ब्लेंड नहीं करना है। उसके बाद मैं परफेक्ट लुक का कंसीलर लगा रही हूँ, जहाँ जहाँ पे मुझे डार्क है वहाँ वहाँ पे मैं उसे लगा रही हूँ, आइज़ के ऊपर लगा रही हूँ, जिससे कि हमारा आइज़ का मेकअप भी अच्छे से होगा। तो इसे भी मैं अच्छी तरह से ब्लेंड कर लूँगी जहाँ जहाँ पर मैंने लगाया है, लिप्स के पास में, आँखों के नीचे, आँखों के ऊपर, है ना। और थोड़ा सा मैंने ना यहाँ पर भी लगाया है चिक्स पर, क्योंकि यहाँ पे हम जब कंटोरिंग करते हैं ना तो हमारा कट अच्छे से आता है, इसलिए मैंने थोड़ा सा यहाँ पर भी लगा लिया था। तो इसको मैं अच्छी तरीके से ब्लेंड कर लूँगी ना। ब्लेंड करने के बाद फिर मैं लगाऊंगी लूज़ पाउडर। अगर आपके पास फेस पाउडर है तो आप फेस पाउडर का भी यूज़ कर सकते हैं फ्रेंड्स, ऐसा नहीं है कि आपको लूज़ पाउडर का ही यूज़ करना है।
और कभी कभी आपके पास लूज़ पाउडर ना हो या फिर फेस पाउडर भी ना हो तो आप जो वाइट पाउडर आता है ना पॉन्ड्स का या वाइट ब्यूटी वाइट टोन ये वाले पाउडर भी आप यूज़ करते हैं तो काफ़ी अच्छा आपका मेकअप होता है, ऐसा नहीं है। है ना? तो ये सिर्फ़ हमें पाउडर का यूज़ इसलिए करना पड़ता है जिससे कि ना हमारा फाउंडेशन अच्छे से सेट हो जाता है। वो बिल्कुल भी बिखरता नहीं है मतलब ऐसा नहीं कि उसमें लाइनिंग्स आएँगी। अगर आप पाउडर लगा लेते हो ना तो वो अच्छी तरह से सेट हो जाता है। उसके बाद मैं कंटोरिंग कर रही हूँ तो इनसाइड कॉस्मेटिक का कंटोरिंग स्टिक ली है मैंने और वो लगा लिया है फिंगर की हेल्प से डॉट डॉट करके। उसके बाद मैं इसे ऊपर की तरफ़ ब्लेंड कर रही हूँ। तो देखिए फ्रेंड्स कितने अच्छे से लग गया है ये और जो मैंने चिन के यहाँ पर लगाया है नीचे के फेस पर ना, उसे नीचे साइड ही ब्लेंड कर रही हूँ और अच्छे से ब्लेंड हो गया। उसके बाद मैं आईब्रो फिल कर रही हूँ तो आप जानते हैं कि मैं पेंसिल से ही फिल करती हूँ, मुझे नहीं पसंद है कि मैं किट से फिल करूँ। पता नहीं मुझे क्यों अच्छा नहीं लगता है, इसलिए मैं पेंसिल का ही यूज़ करती हूँ। तो ये एडिडास की पेंसिल है जिसका मैं यूज़ कर रही हूँ और इससे ना मुझे लगता है कि मुझे ज़्यादा कंफर्टेबल लगता है, इसलिए मैं इसी का यूज़ करती हूँ। तो मैंने दोनों आईब्रोज फिल कर ली हैं, आप देख सकते हैं। उसके बाद मैं ना आई मेकअप स्टार्ट कर रही हूँ तो अपने ड्रेस के अकॉर्डिंग शेड ले लूँगी। तो मैंने जिस कलर की साड़ी पहनी हुई है, मैंने वो वाला शेड ले लिया है है ना, और उससे अपने आईज पर अच्छे से लगा लूँगी, पूरी आईलिड पर लगा लूँगी। मैं आज कोई डबल शेड नहीं ले रही हूँ, सिर्फ़ सिंगल ही शेड ले रही हूँ। क्रीज लाइन पे लगाने के लिए मैंने कोई शेड का यूज़ नहीं किया है आज, क्योंकि ये डार्क शेड है ना, इसलिए फ्रेंड्स मैंने कहा कि हमें कोई और लाइट शेड की ज़रूरत ही नहीं है, क्योंकि इसके आगे इतना डार्क शेड है ना, सारे शेड ही छुप जाएँगे। इसलिए फिर मैंने कहा कि नहीं, एक ही शेड लेते हैं, वो काफ़ी अच्छा लगेगा। बट मैं पहले सोच रही थी कि मैं इसके साथ थोड़ा सा गोल्डन भी ऐड करूँ, फिर मैंने कहा नहीं, उतना लुक नहीं आ रहा था अच्छा तो फिर मैंने गोल्डन नहीं लगाया, ओनली साड़ी के कलर का ही शेड लगाया है मैंने, ये थोड़ा डार्क पिंक है ये। तो इससे मैंने पूरी आईज पर लगा लिया है, अच्छे से ब्लेंड कर लिया है दोनों आईज पर लगाने के बाद जब मेरा मनचाहा कलर मिल गया और मैंने थोड़ा मतलब जहाँ तक मैं मस्कारा लगाऊँगी ना, मैं उस तरह का शेप बना लिया है और उसी तरह से मैं उसको लगा लूँगी। और जहाँ तक मेरा ये आई शेड हो ना, वहाँ तक मैं लाइनर लगाऊँगी, क्योंकि मैं सोच रही थी ना कि वहाँ तक मैं अगर लाइनर लगाती हूँ ना तो काफ़ी अच्छा लगेगा, इसलिए मैंने शेड को भी लाइनर का शेप दे दिया है वहाँ तक।
और इस आँख में ना जो फ्रेंड्स अच्छा कलर नहीं आ पा रहा था वैसा एक सा तो मैं इसको ट्राई करी थी कि जब तक बिल्कुल सेम कलर ना आ जाए ना, और ये थोड़ा सा जो मैं बाहर निकाल रही थी ये, वो अच्छे से हो जाए। तो मैंने ये लगा लिया है और उसके बाद मैं लाइनर लगाना स्टार्ट कर रही हूँ। तो छोटे छोटे से स्ट्रोक में मैंने लाइनर लगाया है जिससे कि आसानी से लग जाता है और बिगड़ता भी नहीं है। अगर डायरेक्ट हम पूरा एक ही बार में लगाने की कोशिश करते हैं ना तो कभी कभी गलत हो जाता है, फैलने लगता है। तो देखिए मैं जो लाइनर लगा रही हूँ वो बिल्कुल जो जहाँ तक मैंने आई शेडो किया है ना, बिल्कुल मैंने वहीं तक इसकी लाइन ले गई हूँ मैं। तो वहाँ तक मैंने इसको ले लिया है और आप देख सकते हैं कितना प्यारा लग रहा है ये, है ना। तो मैंने लाइनर भी लगा लिया है, आई लैशेस लगा ली हैं, काजल लगाया है मैंने, सारा ब्लू हेवन का ही यूज़ किया है काजल और लाइनर जो कि वाटर प्रूफ है। और इसके बाद मैं इनसाइड कॉस्मेटिक का हाइलाइटर यूज़ कर रही हूँ। फ्रेंड्स ये हाइलाइटर ना बहुत ही ज़्यादा अच्छा है और बहुत ही पिगमेंटेड है और काफ़ी मतलब अच्छा लगता है लगाने के बाद हमारा चेहरा बहुत ही शाइन करता है और बहुत ही प्यारा लगता है। तो आज मैं थोड़ा सा लिप्स के ऊपर भी लगा रही हूँ हाइलाइटर, क्योंकि ना मैंने भी देखा था किसी चीज़ में लिप्स के ऊपर लगाओ फिर लिपस्टिक लगा देना एक अलग ही शेप दिखाई देता है और बहुत ही प्यारा लगता है। तो इसलिए मैंने ये लगाया था और काफ़ी अच्छा लग रहा था। आप देखेंगे अभी जब मैं लिपस्टिक अप्लाई कर लूँगी ना तो कितना प्यारा दिख रहा है और आप देख सकते हैं कि हाईलाइट करने के बाद चेहरा कितना अच्छा लगता है है ना। और ये हाइलाइटर भी बहुत ही अच्छा है, अगर आप यूज़ करना चाहें ना इसे तो आप कर सकते हैं, बहुत ही प्यारा हाइलाइटर है ये। तो हाइलाइटर के बाद मैं लिप्स की कंटोरिंग कर लूँगी, जो कि एडिडास की पेंसिल ली है मैंने। आप चाहें तो जो भी आपकी फेवरेट पेंसिल हो उससे आप कंटोरिंग कर सकते हैं। थोड़ा सा लिप्स का क्या शेप देने से लिपस्टिक अच्छे से लग जाती है और शेप रहता है ना तो हमारी लिपस्टिक बाहर भी नहीं फैलती है और बहुत ही अच्छे से लग जाती है। उसके बाद मैं अपनी ड्रेस के अकॉर्डिंग ही शेड यूज़ कर रही हूँ। ये थोड़ा सा मैं क्या कहूँ उसको डार्क पिंक होता है ना, जो रानी कलर कहते हैं, थोड़ा सा मैंने वो वाला कलर लिया है। और उसके बाद मैं अपने आईज़ के पास थोड़ा सा हाइलाइटर यूज़ कर रही हूँ, क्योंकि हाइलाइटर यूज़ करने से ना आंखें काफ़ी गहरी दिखाई देती हैं, इसलिए आपको हल्का हल्का सा हाइलाइटर यूज़ कर लेना है। और मैंने हल्का सा लिप्स पे किया है, जैसे कि मैंने आपको बताया था कि मैं लिप्स पे कर रही हूँ। उसके बाद मैं मेकअप फिक्सर ले रही हूँ, जो कि स्विच ब्यूटी का पूरे फेस पर इसको स्प्रे कर लिया है।
स्प्रे कर लिया है। तो फ्रेंड्स, ये रहा मेरा फाइनल लुक। आप देख सकते हैं कि मेरा मेकअप कितना ग्लो कर रहा है और कितना अच्छा लग रहा है। इस तरह का मेकअप आप भी कर सकते हैं, जैसे कि मैंने अपने वीडियो में बताया है आपको फुल ट्यूटोरियल में कि किस तरह से आपको मेकअप करना है और किस तरह से आप ये मेकअप करेंगे ना तो आपका मेकअप बहुत ही अच्छा होने वाला है। ये पूरा आपको मैंने अपने वीडियो में बताया है, तो आप वीडियो पूरा देखिएगा तो आपको अच्छे से समझ में आ जाएगा कि किस तरह से मेकअप करना है। तो इस तरह से आप भी गॉर्जियस दिख सकते हैं, गुड लुकिंग दिख सकते हैं, बहुत ही प्यारे दिख सकते हैं। और उसके बाद आपको ड्रेस के अकॉर्डिंग ज्वेलरी कैरी कर लेनी है, जो कि आपके मेकअप को चार चांद लगा देती है। कहते हैं ना ज्वेलरी बिना मेकअप अधूरा है, तो इस तरह से आपको ज्वेलरी भी ले लेनी है और आपका मेकअप बहुत ही सुंदर दिखेगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye bye, take care friends, happy रहिए, खुश।